Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए। आज का वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों 2019 में सीजी व्यापम के द्वारा CGTET लिया गया था, तो उसमें जो है हिंदी के 30 प्रश्न पूछे गए थे, तो उन्हीं 3 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और पूरा एनालिसिस करेंगे। तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, और नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ऑन कर ले ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच कर सकते हो बिना किसी रुकावट के। इससे पहले भी दोस्तों मैं जो है अन्य सब्जेक्ट का भी वीडियो बना करके अपलोड करके रखा है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा हूँ, वहाँ पास से भी आप उसको देख करके आप उन वीडियो को भी देख सकते हो और अपनी तैयारी को अच्छे से कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये वीडियो।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
फ्रेंड्स यह जो एग्ज़ाम है व्यावसायिक परीक्षा मंडल के द्वारा 10 मार्च 2019 को कराया गया था। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं हिंदी के 30 प्रश्न के बारे में। दोस्तों इसका बाल विकास के 30 प्रश्नों में पहले ही करा चुका हूं, आप मेरा जो है प्लेलिस्ट में जा करके उसे देख सकते हो। तो चलिए हिंदी का बात कर लेते हैं। इकतीसवां प्रश्न है, स्कूल जाने से पहले बच्चा क्या सीख चुके होते हैं? तो स्कूल जाने से बच्चा क्या उससे पहले क्या सीख चुका होता है? बोलना, लिखना, पढ़ना, उपरोक्त तीनों। तो दोस्तों जो बच्चा होता है स्कूल जाने से पहले जो है बोलना सीख चुका होता है। तो क्या हो जाएगा इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अपवाद छोड़कर सभी बच्चों के मस्तिष्क को भाषा अधिग्रहण डिवाइस LAD कहना उचित होगा। ये उपरोक्त कथन है, जो कथन है वो सही है, आंशिक रूप से सही है, गलत है या आंशिक गलत है। तो दोस्तों आप दिमाग लगाइए और सही आंसर क्या हो सकता है वो सोचिए। अपवाद छोड़कर सभी बच्चों के मस्तिष्क को भाषा अधिग्रहण डिवाइस LAD कहना उचित होगा, सही है, अधिकांश सही है, गलत है या आंशिक गलत है। तो दोस्तों ये जो है पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि ये LAD जो है भाषा अधिग्रहण डिवाइस के रूप में उसे नहीं माना जाना चाहिए। तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला बात कर लेते हैं, विद्या प्रवीण किस समास का उदाहरण है। दोस्तों समास के लिए मैं पर्टिकुलर अलग से वीडियो बना चुका हूँ, वहाँ पास अगर आप उसको देखते हो तो ये इस क्वेश्चन को आप आसानी से जो है सॉल्व कर सकते हो। तो विद्या प्रवीण जो है अधिकरण तत्पुरुष समास है, कर्म तत्पुरुष समास है, संप्रदान तत्पुरुष समास है या संबंध तत्पुरुष समास है। तो दोस्तों इसमें जो है ये जो अधिकरण तत्पुरुष समास के अंतर्गत आता है, इसको जो दोस्तों ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पठन सीखना एवं इंटरैक्टिव प्रतिक्रिया है क्योंकि इसमें शामिल होता है। ठीक है दोस्तों, जो पठन जो सीखना होता है एक प्रकार का इंटरैक्टिव अन्योन्याश्रित प्रक्रिया होता है, इसमें जो है शामिल होता है। क्या क्या शामिल होता है? केवल सामग्री के स्रोत शामिल होते हैं, कई तरह के लोग व सामग्री के स्रोत शामिल होते हैं। तीसरा है केवल कई तरह के लोग शामिल होते हैं। डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो बी ऑप्शन है वो सही है। इसमें जो है कई तरह के लोग व सामग्री के स्रोत जो है पूरी तरीके से शामिल होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रचना के अनुसार वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो दोस्तों रचना के अनुसार वाक्य के तीन भेद, चार भेद, पांच भेद या सात भेद होते हैं। तो दोस्तों इसमें जो तीन भेद जो है इसके होते हैं रचना के, और वो कौन कौन से दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, आप ज़रूर पढ़े होंगे। तो उस हिंदी के अलग से मैं क्लास लूँगा, उसमें उसके बारे में डिटेल आपको बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संपूर्ण प्रजा अब शांतिपूर्वक एक दूसरे से व्यवहार करती है और जाति द्वेष क्रमशः घटता जाता है। यह जो है वाक्य निम्नलिखित में से किस प्रकार का वाक्यांश है? तो हमें बताना है साधारण वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य या इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है पूरी तरीके से संयुक्त वाक्य है, जिसमें से दो सरल वाक्य जो है मिला हुआ है उसे संयुक्त वाक्य कहा जाता है। तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पढ़ना क्या है, प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो दोस्तों पढ़ना क्या है, भाषा अधिग्रहण का एक साधन है। अर्थ प्राप्त करने के लिए कोडिंग प्रतीकों को जटिल संज्ञानात्मक प्रक्रिया में लाना है। या तीसरा है पढ़ना आमतौर पर दृश्यात्मक तथा कभी-कभी स्पर्शनात्मक होता है। चौथा है उपरोक्त तीनों। तो दोस्तों इसका जो आप सही आंसर जो है दोस्तों इसका जो है उपरोक्त तीनों सही है। तो पढ़ने का दो, दोस्तों अलग-अलग तरीका हो सकता है, भाषा अधिग्रहण भी उसमें शामिल होता है और डिकोडिंग करना भी इसमें होता है, और साथ ही साथ दृश्यात्मक और आम स्पर्श स्पर्शनात्मक इसमें शामिल होता है। तो क्या हो जाएगा, व्यापम के द्वारा उपरोक्त तीनों आंसर को मतलब डी ऑप्शन को लिया गया है। ठीक है, अगला बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। संज्ञा के जिस रूप में संख्या का बोध होता है उसे क्या कहा जाता है? ठीक है, उसे वचन, सर्वनाम, विशेषण या कारक। तो दोस्तों उसे वचन कहा जाता है। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, तद्धि प्रत्यय कहाँ लगता है? तो तद्धि प्रत्यय जो होता है दोस्तों वो कहाँ लगता है? क्रिया के अंत में, संज्ञा के अंत में, धातु के अंत में या उपरोक्त सभी। तो तद्धि प्रत्यय होता है दोस्तों वो संज्ञा के अंत में लगाया जाता है, इसलिए क्या हो जाएगा इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और संज्ञा के अंत में लगाए जाने वाला जो है दोस्तों वो है विशेषण है और सर्वनाम आता है। ठीक है, आप इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी विदेशी विद्वान ने देशज शब्दों को मुख्य रूप से अनार्य स्रोत से संबंध माना है। ठीक है, आर्य अनार्य आपने पढ़ा होगा, तो किस विदेशी जो विद्वान है उसके द्वारा देशज शब्दों को मुख्य रूप से अनार्य स्रोत में जो है ये संबंध माना है? Grierson, Garcia de Tassy, John Beames या जॉन लुइस। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों जॉन बीम्स। तो इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन को आपको याद रखने का ज़रूरत पड़ेगा आपको, ठीक है। आप इसको याद रखोगे तभी ये जो है आपसे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अगला बात कर लेते हैं, होष्ठों की स्थिति के आधार पर स्वर को कितने भेदों में बांट करके रखा गया है? तो इसके कितने भेद हैं? एक भेद, दो भेद, तीन भेद या चार भेद। तो दोस्तों इसका जो है होस्ट के आधार पर केवल एक ही भेद में उसको बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, लौट कर आया हुआ के लिए एक शब्द है। तो दोस्तों जो लौट कर आ जाता है उसके लिए एक शब्द में आंसर बताना है, अतिथि, आगत, प्रत्यागत या अनागत, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों प्रत्यागत जो है इसका सही आंसर होगा। जो लौट कर आता है उसे प्रत्यागत कहा जाता है और जो अचानक आता है उसको अतिथि कहा जाता है, ठीक है। उसी तरीके का नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जो है अपठित गद्यांश के संबंध में गलत है? तो दोस्तों यहाँ पर जो है अपठित गद्यांश जो है ऊपर में दिया गया था, लेकिन सॉरी ये क्वेश्चन अपठित गद्यांश से संबंधित है। तो इसमें क्या दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा अपठित गद्यांश से संबंध में गलत है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन को देख करके हमको ये बताना है। तो क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें ऑप्शन दिया गया है अपठित गद्यांश जो होता है विषयक कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। दूसरा बोल रहा है कि दिए गए अपठित गद्यांश का शीर्षक भी सामान्यतः पूछा जाता है। सी बोल रहा है कि अपठित गद्यांश का शीर्षक दिए गए अंश से पृथक होना चाहिए। डी बोल रहा है कि दिए गए अपठित गद्यांश के कुछ अंशों के भाव स्पष्ट करने संबंधी प्रश्न भी सामान्यतः पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो क्या है? अपठित गद्यांश का जो है शीर्षक दिए गए अंश से पृथक होता है। तो ये भी क्या है, ये कथन जो है पूरी तरीके से गलत है। दरअसल में दोस्तों जो अपठित गद्यांश होता है उसका गद्यांश का जो शीर्षक दिया रहता है मेन, और उसका जो पूरा गद्यांश दिया रहता है वो उससे अलग हो ही नहीं सकता, क्योंकि जो शीर्षक के अनुसार ही उसका जो है पूरा गद्यांश होता है। तो इसमें क्या बोल रहा है, जो है अंश से पृथक होता होना चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा, इसका सी ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मेहनत कोई करे लाभ कोई और उठाए, भावार्थ को बताने वाली लोकोक्ति कौन सा है? एक अनार सौ बीमार, अंधा पीसे कुत्ता खाए, तीसरा है अपनी करनी पार उतरनी, चौथा है हाथ सुमिरनी बगल कतरनी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो क्या है, अंधा पीसे कुत्ता खाए। तो इसका क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पतंग शब्द का अनेकार्थी शब्द है। तो पतंग को और किस नाम से जाना जाता है? चिट्ठी, सूर्य, चमक, चेष्टा। तो दोस्तों इसका जो दोस्तों सूर्य जो है पतंग का ही नाम है, तो इसका अनेकार्थी शब्द में इसका नाम आता है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्नवाचक वाक्य न वाक्य के किस भाग में प्रयुक्त होता है? प्रश्नवाचक जो अवयव होता है न शब्द उसमें होता है, न वर्ण, वो वाक्य के किस भाग में प्रयुक्त होता है? वाक्य के आरंभ में, वाक्य के मध्य में, वाक्य के अंत में या उपरोक्त तीनों में। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों, वाक्य के अंत में न का प्रयोग होता है। ठीक है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, इसका जो है सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। व्यापम के द्वारा सी ऑप्शन को आंसर लिया गया है। अब प्रश्न देख लेते हैं, परात किस भाषा का शब्द है? दोस्तों परात जो है कौन सा भाषा का शब्द है? चीनी, देशज, तुर्की, पुर्तगाली। तो इस तरीके का आपको तैयारी करना है दोस्तों, प्रश्न पूछा जाता है। तो ये एक प्रकार का पुर्तगाली शब्द है परात। ठीक है, हाँ, मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों तो उसे भी ऑन कर लें। Maths trick देखने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वीडियो का अंत में उसे भी जरूर देखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भाषा सीखने का सही मनोवैज्ञानिक क्रम क्या है? तो भाषा को आप किस क्रम में सीख सकते हो? सुनना, पढ़ना, बोलना, लिखना, बोलना, सुनना, पढ़ना, लिखना, या सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, या सुनना, पढ़ना, लिखना, बोलना। तो इसका एक जो है दोस्तों क्रम आपको याद रखना है। तो इसका जो सही आंसर है वो दोस्तों वो है सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। ठीक है, तो आप इसको इंग्लिश में याद रखोगे तो आप जो है बच्चा सबसे पहले क्या करता है, जब जन्म लेता है तो वो पह-, सबसे पहले सुनना सीखता है, फिर क्या करता है वो बोलना सीखता है, उसके बाद जो है वो पढ़ना सीखता है, फिर धीरे धीरे क्या होता है वो लिखना सीखता है। तो इसी क्रम में क्या होता है आपको आसानी से ये याद होगा, अगर याद भी नहीं रहेगा तो आप कॉमन सेंस लगा करके आप इसको हल कर ही सकते थे। जैसे क्या होगा, बच्चा जो है पहला सुनना सीखेगा, फिर पढ़ना सीखेगा, बोलना सीखेगा, फिर लिखना सीखेगा क्या, तो ये नहीं, ये क्या हो जाएगा अल्टरनेट हो जाएगा। ठीक है, वो पहले पढ़ना उसके बाद बोलना सीखेगा क्या, ये तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, उसी तरह बोलना, पहले बोलना सीखेगा उसके बाद सुनना सीखेगा क्या, नहीं हो सकता, तो ये भी गलत हो जाएगा। सुनना सीखेगा उसके बाद पढ़ना, उसके बाद लिखना, फिर अंत में बोलना सीखेगा क्या, तो ये भी नहीं हो सकता। तो ये आप आसानी से जो है इसको आ, कट के माध्यम से आप इसको हल को हल कर सकते हो। तो चलिए 49 नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। शुक्र ग्रह को भोर का तारा और संध्या का तारा भी कहा जाता है, अर्थात ग्रहण की दृष्टि से इन तीनों के प्रयोगों के अर्थ वैभि-, वैभिन्य को किसी बच्चे को किस प्रकार समझाना उचित होगा। तो दोस्तों क्रम इसमें जो है शुक्र ग्रह को भोर का भी तारा बोलते हैं और संध्या का तारा भी कहा जाता है, अर्थात ग्रहण की दृष्टि से इन तीनों के जो प्रयोग है उसको अर्थ को आप बच्चे को समझाना है तो किस दृष्टिकोण से आप उसको समझा सकते हो। ऑप्शन बता रहा हूँ दोस्तों, वह मात्र संदर्भ की दृष्टि से, मात्र बोध की दृष्टि से, संदर्भ एवं बोध दोनों की दृष्टि से, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप रहोगे तो आप उसको बच्चे को कौन से उद्देश्य से उनको सिखाओगे। ठीक है दोस्तों, तो आप जो है संदर्भ एवं बोध दोनों की दृष्टि से आप उसे सिखाओगे तब जो है बच्चा के लिए भविष्य के लिए भी काम आएगा। तो इसलिए क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? संज्ञा या विशेषण से बनने वाली जो क्रिया होती है उसे दोस्तों प्रेरणात्मक क्रिया, सकारात्मक क्रिया, नाम धातु या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये जो संज्ञा और विशेषण से बनने वाली जो क्रिया होती है वो नाम धातु के नाम से जाना जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, अपठित गद्यांश है। मैं अपठित गद्यांश को आपको सुना के बता रहा हूँ, उसके अनुसार से आप जो है क्वेश्चन को हल करके आप उसको सॉल्व कर सकते हो। तो इसका गद्यांश मैं पढ़ देता हूँ। मनुष्य को सदा मनुष्य ही होना चाहिए, यही उनका पहला कर्तव्य है और यही मनुष्यता है। अभाव के कष्ट और अपूर्णता की वेदना में हमें मनुष्य बनाया है। जिसने कभी दुख का अनुभव नहीं किया वह कभी दूसरों के दुख नहीं समझ सकता है, पर दुख कातरता एवं पर पीड़ा निवारण की मनुष्य ही सर्वोत्तम एवं सर्वोच्च अवस्था है। तो दोस्तों ये था गद्यांश। इससे संबंधित जो है प्रश्न मैं पूछ इसमें पढ़ते हैं, उसके बाद उसका आंसर देखने की कोशिश करते हैं। प्रश्न है दोस्तों, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? मनुष्यता, मनुष्यत्व, मनुष्य की चरमावस्था, उपरोक्त में से तीनों सही है। तो दोस्तों इसमें जो है उपरोक्त में से तीनों अवस्था सही है, क्योंकि पूरा में मनुष्य के ही बारे में ही बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है बावन, उल्लंघन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो उल्लंघन का संधि विच्छेद दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन आता है, आप इसको अच्छे से तैयारी मैं कराऊंगा तो आप तैयारी जरूर कीजिएगा और यहाँ से एक नंबर एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो उल्लंघन को हम लोग संधि विच्छेद करेंगे तो उत धन लंघन, बी है उ धन लंघन, सी है उतः धन लंघन और डी है उत धन लंघन। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है उत धन लंघन। तो इस तरह से मिल करके क्या बना है, ये उल्लंघन बना हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पंचतंत्र की कहानियाँ अर्थात कथाएं किस कौशल विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण है? पंचतंत्र की बहुत सारी कहानियाँ आप सुने ही होंगे, तो इसमें चार ऑप्शन जो है दिया हुआ है। तो इसमें से जो पहला ऑप्शन है भाषाई विकास एवं बोधात्मक विकास करने की दृष्टि से, दूसरा है बच्चों की जिज्ञासा जागृत करने एवं कल्पना शक्ति विकास करने की दृष्टि से, तीसरा है कहानी के पात्रों के भावों के संपर्क में आने से अनुभव का विस्तार करने की दृष्टि से, या उपरोक्त तीनों से। तो दोस्तों जो पंचतंत्र की जो कहानियाँ होती है वो जो है दोस्तों उपरोक्त तीनों के हिसाब से सही है। आप पंचतंत्र की बहुत सारी कहानियाँ आपने ज़रूर सुनी होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, निम्नलिखित में से उपसर्ग वाले शब्दों का सही वर्ग चुनिए। तो दोस्तों उपसर्ग वाले कौन-कौन से इसमें शब्द है, उसका जो समूह है उसको हमको बताना है। पहला में दिया है अवज्ञा, शक्ति, भिक्षुक। तीसरा में, दूसरा में दिया है लड़ाई, परिजन, सर्प। तीसरा में दिया है उपवन, बचाया और एकता। और चौथा ऑप्शन में दिया है अवज्ञा, उपवन, परिजन। तो दोस्तों इसमें जो है अवज्ञा, उपवन एवं परिजन, इसमें जो है उपसर्ग वाले शब्द जो है उसका समूह है, तो ये क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मुहावरों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है। हमको सही कथन बताना है। नीचे चार कथन दिया गया है। यह एक स्वतंत्र वाक्य होता है। दूसरा, इसका क्षेत्र लोकोक्ति की तुलना में व्यापक होता है। तीसरा है, सामान्यतः इसका संबंध किसी कथा अथवा चिर सत्य से होता है। चौथा है, यह वाक्यांश होता है। तो दोस्तों इसमें जो है यह एक सिर्फ और सिर्फ वाक्यांश है, ठीक है। अन्य जो ऑप्शन दिया गया है वो पूरी तरीके से गलत है, जो मुहावरे के संदर्भ में गलत है। तो डी ऑप्शन जो है मुहावरे के संदर्भ में सही कथन है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से रमणीक का पर्याय नहीं है। तो दोस्तों रमणीक का पर्याय कौन सा नहीं है? समीरण, रम्य, सुहावना, मनोहर। तो दोस्तों जो है समीरण इसका जो है पर्यायवाची नहीं है। रम्य, सुहावना, मनोहर ये सब जो क्या है रमणीक के जो है पर्यायवाची के अंतर्गत आता है। इसी के अनुसार जो है रमणीय, ठीक है, जिसमें क के जगह अगर या भी होता, ये भी इसका पर्यायवाची की में आता है। अगला देख लेते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में भावनावाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा कौन सा है? पश्चिम बंगाल एक सुंदर राज्य है, छोटा नागपुर में लोहे का भंडार है, कमरे में चार खिड़कियां हैं, जो है भवन की सजावट अच्छी है। तो दोस्तों इसमें आप भाव को आप समझते हुए आप इसमें से इसे कौन सा ऑप्शन जो है सही हो सकता है? तो दोस्तों इसमें जो है सुंदर, इसमें जो लिखा है वो क्या है, सभी भाव है। उसी तरीके का अगर डी ऑप्शन देखें तो अच्छा, तो ये भी क्या है भाव के श्रेणी में ही आता है, लेकिन है ना दोस्तों, तो क्या हो जाएगा भवन की सजावट जो है अच्छी है, तो ये क्या हो जाएगा इसका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, सुंदर भी ये जो है भाव के श्रेणी में आता है, लेकिन जो है इसको व्यापम के द्वारा जो है भाव जो है भवन की सजावट अच्छी है, इसको आंसर लिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तुलसी के वास्ते ही जैसे राम ने अवतार लिया। ठीक है, प्रश्न है तुलसी के वास्ते ही जैसे राम ने अवतार लिया, ये कथन है। ये जो वाक्य जो है कौन सा कारक है? संप्रदान कारक, अपादान कारक, अधिकरण जो है कारक या संबंध कारक। तो इसका जो है दोस्तों सही आंसर तो इसमें तो संप्रदान कारक होना चाहिए, लेकिन जो है इस क्वेश्चन को है व्यापम के द्वारा विलोपित कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो सही आंसर जो है व्यापम ने अपने अभी तक नहीं दिया है, मॉडल आंसर में भी इसमें स्टार बना हुआ था। तो ठीक है, इसका संप्रदान कारक हो सकता है। और इस तरह के क्वेश्चन जो है दोस्तों, ये क्वेश्चन अगर विलोपित किया है तो ये जो क्वेश्चन है कभी नहीं आएगा। ठीक है, अगर आ भी जाएगा तो क्या हो जाएगा, संप्रदान इसका सही आंसर होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
59, सुनने की निहित क्षमताओं में कौन सी क्रिया शामिल रहती है? तो सुनने की जो निहित क्षमताएं होती है उसमें जो है स्मृति की सक्रियता, अर्थ की रचना, बीच में टोकने का नियंत्रण या उपरोक्त तीनों। तो दोस्तों इस तरह उपरोक्त तीनों जो गुण हैं वो सुनने की क्षमता, केवल सुनने की बात कर रहे हैं ना दोस्तों, तो इसके क्षमता में जो होता है वो स्मृति की सक्रियता, अर्थ की रचना, बीच में टोकने का नियंत्रण, ये सब क्या होता है उसमें निहित होता है। तो क्या हो जाएगा इसका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन तीस प्रश्न जो है पूछा गया था उसका तीसवां प्रश्न है, बच्चा अपने जन्म के बाद परिवार में जिस भाषा को सीखता है उसे क्या कहा जाता है? बोली, मातृभाषा, प्रादेशिक भाषा, राजभाषा। तो दोस्तों जो बच्चा सीखता है वो क्या कहलाता है? मातृभाषा कहलाता है। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे द्वारा बताया गया ये वीडियो कैसा लगा, और दोस्तों जितना भी आंसर बताया हूँ सब व्यापम के द्वारा लिया गया आंसर है, उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर बताया है। ठीक है दोस्तों, और मेरे द्वारा बताया गया वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। अगर कोई भी क्वेश्चन में अगर अगर डाउट होता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर से ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों मैथ्स के ट्रिक और old question paper मैंने पहले ही अपलोड करके रखा है, और साथ ही साथ इसका प्रैक्टिस सेट भी मैंने अपलोड करके रखा है, डिस्क्रिप्शन में जा करके आप उसको देख सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों प्ले लिस्ट जो है वहाँ पर भी आप इन सभी वीडियो को देख सकते हो। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ऑन कर लें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच कर सकते हैं बिना किसी रुकावट के। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, जय हिंद।